हेलो स्टुडेंट्स स्वागत करता हूं मेरी यूटूब चैनल पर आप सभी का तो अगर आप मेरी चैनल पर नहीं तो मेरी चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें ज्यादा ज्यादा लोगों तक पहुंचा हैं तो आज मैं कोशन नमबर 24 लेकर आया हूं ज मतलब 3 का मल्टीपल्स कितने होते हैं तो यहां पर लिखेंगे मल्टीपल्स ऑफ 3 क्या क्या होते हैं 3 होगा उसके बाद 6 होगा फिर 9 वो डॉट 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 कहां जाएगा एक तक जाएगा तो यह लास्ट जो है 24 होगा ठीक है तो और एक चीज़ आप जाने जाएगा यह AP क्या है यह AP के question है यह AP का question मतलब arithmetic progression का question है ठीक है देखिए इससे पहले भी मैं AP के question बता चुका हूँ ठीक है तो आप देखिए यही तीन फार्मले होते हैं तो हमको इस वाले question में A हमको पता है 3 है L हमको पता है 24 N हमको निकालना है क्या है N भी हमको पता है क्या है 8 है ठीक है तो आइए इसको solve करते हैं तो मैंने आपको formula device करा दिया तो क्या था SN is equal to N by 2 A plus R यह वाला formula इसले लगा रहे है क्योंको last time पता है और first time भी पता है ठीक है तो आईए शुरू करते है हमको क्या निकालना है S8 निकालना है ठीक और N की value हमको पता चल गई 8 by 2 हो गई और A की value हमको पता चल गई 3 है और last time हमाने पास कितना है 24 है यहां से कटके कितना हो गया 4 हो जाएगा और यह 3 कितना हो जाएगा 27 हो जाएगा अब इसको solve करेंगा तो कितना होगा देखेगा 28 को 8 हासिल लगा तो कहरी गया तो चार दुने के 8 9 और 10 108 इसका sum आ जाएगा ठीक है तो हमनों लिखेंगे किया अगर आपको कोशन पसंद आया हो मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें यह आपका ही चैनल है थांक यू सो मच